साथियो, सबसे पहले तुम्हें लोक सभा के जितने भी डूली एरक्टेड मेंबर्स हैं, सबको अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूँ और अन्य सभी को अपनी तरफ से इस उसर पर हारदिक शुपामनाई देता हूँ साथियो, आप सबको जानकारी है कि आज हम भारती जन्ता पार्टी के संसदी दल के नेता वा यंडिये संसदी दल के नेता वा लोक सभा में नेता के चैन के लिए यहाँ पर हम सब एकत्रित हैं मैं समझता हूँ कि मौदी जी का नाम इन सारे पदों के लिए सबसे योग, उफयोग और सरवता हूँ और साथियो यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मंत्र मंडल में, उनके सहयोगी के रूप में, उनकी कारिशमता, उनकी कारिकुशलता, दूरदर्चिता, प्रामणिक्ता को मैंने प्रत्यक्ष देखा है और क्यों मैंने ही नहीं देखा है, बल्कि समस्त देश्वासियों नेशी देखा है हम सब के लिए प्रसंद्था का विश्य है यंडिये की सरकार ने दस करसों में उनके नेत्रत में देश की जो सेवा की है उसकी भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी उसकी प्रसंद्था हो गई हम सब को जस्तों भाग्य प्राप्त हुआ है कि तीसरी बार हम लोगों की यंडिये की सरकार बनने जा रही है साथियों 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंतरी बनने रही है यहां तक मेरी जानकारी है मित्रों लोग तांतरिक देशों में पुरे विश्यों में तीसरी बार यह औसर दिकिशी को प्राप्त हो रहा है तो हमारी यंडिये को यह औसर प्राप्त हो रहा है और साथियों हम लोग सौफाग्य साली हैं कि मोदी जी जैसा है एक चन्न कल्यानकारी है और संबेदन सील प्रधानमंतरी हम लोगों को मिलने जा रहा है इनकी नेत्रतु शमता इनकी कारेकुसलता इनका व्रीजन इसके कारण मैं मानता हूं कि हमारे यंडिये परिवार में भी व्रिद्धी हुई है हम सबकी पहचान गठवंदन धर्म का निर्वाह करने वाले एक ऐसे परिवार के रूप में हुई है और यह सिलसला जब आदणी अटल्वी हारी वाज पेईजी भारत के प्रधानमंतरी थे उसी समय से प्रारंब हुआ है और मैं यस्पश्ट कर देना चाहता हूँ एलाइंस गठवंधन यह हमारे लिए कंपल्सन नहीं है बलकि हमारा यह कमिटमेंट हमें भारत को ही एक सक्षम, सम्रिद, विक्षित, स्वाभिमानी और ससक्त राफ्ट के रूप में आगे ले जाना है और मैं कह सकता हूँ कि पिछले दस वर्सों में मोडी जीके नित्रत में भारत की दशा, दिशा, मनो दशा में एक क्रामतिकारी परिवर्तन आया है और साथियों पिछले दस वर्सों में आज देश इस दोर में पहुँच गया है जहां देश ही नहीं, सारी दुनिया को ये भरोसा हो गया है कि भारत देश विक्षित होने के साथ समुचे विश्व को नेत्रित्व और नई निशा देने का सामर्थ रखता है और साथियों, आज देश अपने आपको दसकों के लिए नहीं, बलकि सदियों के लिए मजबूत बनाने की दिशा में अग्रसर हो चुका है और मैं मानता हूँ कि इस काम को और अधिक गटी देने के लिए मोदी जी से बहतर और कोई दूसरा नाम नहीं हो दगता है इसलिए भारतिय जनतापार्टी के संसदिय दल के देता यों यंडिये के संसदिय दल के नेता वो लोकशभा के नेता के रूप में मानी नरेंद्र बोडी जी के नाम का प्रस्ताव करता हूँ यह जी से लगता है